हेलो दोस्तों, I hope आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। अगर अच्छी लग रही हैं दोस्तों तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएं। आज हम क्या डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाला हूं और वो टॉपिक है ऑफिस में हम break कैसे लें, क्या सही तरीका है break लेने का और उस break को किस तरीके से यूटिलाइज करें कि हम अपनी खोई हुई एनर्जी, अपना खोया हुआ अटेंशन, अपना फोकस वापस ला पाएं और work पे जाकर, अपने काम पे जाकर दोबारा अच्छे से काम कर सकें। तो दोस्तों, जितने भी लोगों से मैं पूछता हूं कि आप break कैसे लेते हो, ज्यादातर लोगों का रिप्लाई होता है सर टाइम पास करते हैं। अब टाइम पास करते हैं और वापस आ जाते हैं, एनर्जी वापस से रिस्टोर नहीं हुई होती है। तो दोस्तों, अगर आपको कुछ ऐसे tips मालूम चल जाएं जिससे कि आप उस break टाइम में अपने एनर्जी को रिस्टोर कर लें तो कितना अच्छा होगा आपके लिए, आपके काम के लिए। तो आज मैं आपको वही बताने वाला हूं, how to take a break and restore your energy within few minutes. सबसे पहला पॉइंट उसमें है दोस्तों एक्सरसाइज। अब मेरा यहां पर एक्सरसाइज से मतलब ये नहीं आप जॉगिंग करने लगे, रनिंग करने लगे, स्विमिंग करने लगे, ऑफिस में आप वो सब नहीं कर सकते हैं। मेरा यहां पर एक्सरसाइज से मतलब है कि 5 से 10 मिनट आप break लेकर अपने बॉडी को स्ट्रेच करिए, अपर बॉडी लोअर बॉडी को आप स्ट्रेच करिए। इससे क्या होता है, आपका ब्रेन फंक्शन इंप्रूव होता है और आपका अटेंशन इंप्रूव होता है, बढ़ता है, आप अच्छे से फोकस कर पाते हो। दूसरा दोस्तों जो रूल है वो है 20-20-20। अब ये 20-20 मैच वाला नहीं, 20-20 नहीं है, 20-20-20 मतलब हर 20 मिनट में 20 सेकंड के लिए आप break लें और 20 फीट दूर जो ऑब्जेक्ट्स हैं उन पर फोकस करें। अब इससे क्या होगा? इससे होता यह है कि आपका कुछ इंचेस से कुछ फीट तक आपका फोकल डिस्टेंस पहुंच जाता है, जिससे ब्लड फ्लो, आपके ब्रेन का ब्लड फ्लो उस ब्रेन, उन ब्रेन के पार्ट्स में पहुंच जाता है जहां पर अटेंशन, जिनको जो अटेंशन नहीं कर पा रहे होते हैं और जिससे आप ध्यान नहीं लगा पा रहे होते अपने काम में। Very important to improve your focus and attention. Third दोस्तों, break लीजिए जैसा आप नॉर्मली लेते हैं, पर हां उस break में कोशिश करें कि आप ग्रीन एरिया में जाएं, अपने ऑफिस के ग्रीन पार्क में, ग्रीन एरिया में, लॉन में जाएं और वहां पर ग्रास पे चलें और ग्रीन देखें। अगर आपके ऑफिस के आसपास कुछ भी ग्रीन नहीं है, जैसा कि हम जानते हैं ज़्यादातर ऑफिस में आजकल जहां भी हम होते हैं वहां कंक्रीट जंगल्स हैं। कंक्रीट मतलब बस बिल्डिंग ही बिल्डिंग है, तो ग्रीनरी बहुत रेयरली मिलती है। तो जो आर्टिफिशियल ग्रीनरी है उसको देख सकते हैं, या फिर मोबाइल उठाइए, मोबाइल में आप ग्रीन सीनिक ब्यूटीज देखिए, उससे भी आपके माइंड को बहुत रिलैक्सेशन पहुंचता है, रिलैक्स्ड माइंड फोकस माइंड हो जाता है। चौथा दोस्तों, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है become a part of humour और रीड अ जोक और see something humorous, right. Watch a video on YouTube और मे बी एक जोक पढ़ लिया या फिर दोस्तों के साथ एक छोटा सा जोक क्रैक करके हंस लिया। जब आपका ब्रेन मसल्स खुश होता है उससे भी आपकी एनर्जी रिस्टोर होती है और आपका अटेंशन स्पैन, आपका फोकस इंप्रूव होता है। पांचवा दोस्तों, वो है सोशलाइज। अब सोशलाइज कैसे करेंगे आप? मान लीजिए आप ऑफिस में बार-बार break नहीं ले सकते, पर हां पांच से दस मिनट निकाल के कभी भी लाइक, कभी भी break में, ऑफिस के टाइम पे break में आप अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली मेंबर्स, किसी अपने जानकार को फोन मिला लीजिए और ऐसे ही हालचाल पूछ लीजिए, बातें कर लीजिए। I am sure बहुत से ऐसे लोग हैं जो घंटों बातें करते हैं। मेरी एक बॉस हुआ करती थी जो ऑफिस टाइम में आठ नौ घंटों में से चार घंटे तो फोन पे लगी रहती थी। तो मैं उस सोशलाइजिंग की बात नहीं कर रहा हूं, ये कुछ ज्यादा होता है। मेरा कहने का मतलब है पांच से दस मिनट निकाल के अपना जो स्ट्रेस है वहां पर उनसे बात करके रिलीव हो जाता है। बहुत बार आप अपने मन की बात भी कह लेते हो, तो सोशलाइज करिए, उसका भी बहुत फर्क पड़ता है। इससे भी आप अपनी एनर्जी को रिस्टोर बैक कर लेते हो। और सिक्स दोस्तों, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, ऑल्दो ये बहुत से लोग शायद, अ, नहीं कर पाएंगे, लोगों का इंटरेस्ट एरिया नहीं होता है। दोस्तों अगर आप बुक रीडिंग करते हैं, अगर नहीं करते तो करना शुरू करिए, सीखिए इसको, उसको, इसको हैबिट में लाइए, बहुत फायदा फायदे होते हैं। कभी किसी और वीडियो में बताऊंगा कि बुक रीडिंग के क्या फायदे होते हैं, पर आज अगर आप कोई बुक रीड कर रहे हैं तो ऑफिस में एक ई बुक रखिए या एक बुक भी रख सकते हैं, तीन से चार पेज बस, या पांच पेज, छह पेज, जो भी आप पांच से दस मिनट में पढ़ सकते हैं उसे पढ़िए। कहते हैं जब कभी आप कोई स्टोरी बुक, कोई फिक्शन बुक पढ़ते हैं तो आपकी इमेजिनेशन आपको उस बुक के प्लॉट में, उस स्टोरी में ले जाती है, जिससे आपका माइंड कहीं ना कहीं अपने काम के स्ट्रेस से हटता है और वापस से आपकी एनर्जी को रिस्टोर करता है। तो इसका भी बहुत फायदा है। तो दोस्तों अगर आप ये छह पॉइंट्स मेरे याद रखते हैं तो आप अपने ऑफिस में Breaks को भी इस तरीके से ले सकते हैं कि वो आपके ही काम में आपकी मदद करेगा। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी। हाँ, जैसा कि मैंने पहले कहा, प्लीज मेरा channel Ajit Panicker Official subscribe करना ना भूलें, बेल आइकॉन जरूर दबाएं। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मुझे बताएं कि किस तरीके की वीडियोस आप देखना पसंद करते हैं। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूं, मैं एक कॉर्पोरेट ट्रेनर हूं, मैं इस तरीके की वीडियोस बनाता हूं। अगर कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे आप चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊं तो वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजें। मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and best of luck.